अब आप लोग शांद दोकर बैठिए शुप शंद्याद हमें सबसे पहले अपने मात्री भूमी के परणाम करें चिए यहाँ पे उपस्ति सारे लोगों के नमन करें चिए हम्रो नाम सुभम कुमार चिए हम्रा थेटी उतना अच्छा नहाँ आवे चिए मम्मे के मैं एक मेहना पहले बोलिये कि अहाँ सारा चीज हम्रा दिल के बट लेकिन हम्रा अपनों मात्री भासा नहीं सिखल के आप थेटी मैठली का एक बोली है आप अपने बच्चों को सारा लेंग्वे सिखाईए आप थेटी भी सिखाईए हिंदी भी सिखाईए और आप लोगों को लगता हुआ कि मैं ऐसे ही बोल रहा हूँ लेकिन मैंने जब अपनी ट्रेनिंग अकाजमी में सबसे पहले गया तो वहां पे सारे यूपेसी क्राक की वे बंदे थे सारे वहां पे जोबी थे सब राइंकर थे टॉपर्स थे तो सारे लोगों नहीं पूछा क सारे लोगों का कुछ ने कुछ उनका खुद का भासा होता है और वो उस पे गर्व करते हैं तो मेरा ये कहना है कि आप अपने कल्चर को अपने संस्कृति पे गर्व होना चाहिए जहां भी मैंने गया वहाँ पे शुरुवात में लोग बोलेंगे कि एक बिहारी है लेकिन धीरे धीरे उनको यकीन हो गया कि बिहारी क्या कर सकता है वो बला कि बिहारी ऐसे बोलता है गुजराती भी तो अपना अलग भासा बोलता है कभी साउत वाले लोगों को देखा कैसे हिंदी बोलते हैं तो मेरा ये कहना है कि अपने पे आपको confidence होना चाहिए आत्म शुराष्न होना चाहिए अपने पे गर्व होना चाहिए जब आप अपने को जान पाएंगे तो ही आप अच्छे से अपने लाइफ में कुछ कर सकते हैं क्योंकि फिर आप अपना शक्त प्रतिस्त देंगे मैं जो भी हूँ वो मैं अपने परिवार वालों के वज़ा से हूँ मेरे परिवार में पापा ममी चाचा चाची दीदी भाई बहन सबका महत है मैं कहीं पर भी गया हर दिन ममी पापा से हर दिन अपने परिवार वालों से बात किया यह कहने के लिए एक छोटा सा बात है लेकिन जब आप अपने लोगों से अपने लोगों की पास रहते हो और उनका फुल सपोर्ट आप पे होता है तो मुझे ये लगा कि अगर मैं एक्जाम नहीं भी क्वालिफाइ कर पाऊं फिर भी मेरे परिवार मेरा हमेशा साथ देगा कभी भी एएसे पापा नहीं बोले कि ये अग्जाम नहीं क्वालिफाइ करोगे तो क्या होगा वैसा कुछ में मैं इस एक्वाजाम के हर घरी में हर स्टेज़ पर मैं ये बोला कि पापा इतना मुझे अहुझे नहीं ओ पाएगा लेकिन पापा कहते थे कि नहीं तुम कर सकते हो तुमको जितना विश्वास तुम पे है उससे ज्यादा मुझे तुम पे है तो यह support जो है वो बहुत unique रहा वो बहुत अलग किसम का support रहा और दूसरी बात जो पापा कह रहे थे कि घर का महौल अच्छा होना चाहिए तो अभी तक मैं एक एक इंसिडेंस मैंने नहीं बताया है कि मुझे असल में मोटिवेशन कहां से मिला एक बार ऐसा हुआ कि पापा को याद भी नहीं होगा बालदेव दादा मेरे घर पे आते हैं वो अपने बेटी के शादी के लिए कुछ तीन हजार रुपे पापा से उधार पे लिए होंगे और उनकी बेटी के शादी पापा यहां मंदीर में कराये थे तो पापा ने ये नहीं कहा कि तीन हजार रुपे मैं दे रहा है वो अगा कि नहीं आपको वापस करना है फिर वो महनत किये और फिर वो तीन हजार वापस जब दे रहे थे तो मैं भी देख रहा था पापा ने सारा नोट काउन्ट किया पांसो के नोट से फिर एंड में तीन हजार रुपे दादा को दे दिया कि ये आपकी महनत की कमाई है ये अपने साथ रखे ये मैं कहना चाहता हूँ कि इससे ये क्या हुआ कि वो सामने वादा महनत किया वो कमाई वो फ्री का पैसा नहीं समझा इसी तरह मैं भी चाहता हूँ मेरी ये कामना है कि मैं भी लोगों के लिए काम करूँ एक बार रिजल्ट आ जाना बड़ी बात होती है उससे बड़ी बात है कि लोगों के आशाओं पे खरा होना मैं भगवान से पढ़ातना करता हूँ कि मुझे इतनी सक्ति दे कि मैं हर लोगों के आशाओं पर ख़रा उत्रो इसके अलावा आप आप जो भी रहें लेकिन सबसे पहले आप आदमी अच्छा बनें लोगों ने कहा कि तुम्हारा लग बहुत अच्छा है एक्जाम कौलिफाई हो जाता है अच्छे कर लेते हो लेकिन मैं यह कहना चाहता हूँ कि आप तरलक तभी साथ देगा जब आप खुद के लिए आप सही हो आप दूसरों के लिए सही हो आप दूसरों की मदद करें आप पे भवाहन मदद करेगा चात्रों के लिए मैं यह कहना चाहता हूँ कि जैसे बच्पन में मुझे लोग कुछ कहते हैं कि बहुत जिक्ड़ी है मैं आप कहता हूँ कि जिक्ड़ी है तो ठीक है मै यह करूँगा मैं करके दिखाऊँगा यह जिद भी बहुत अच्छी चीज़ ए जिन्दगी में उतार चाराव हर किसी के जिन्दगी में होता है मेरे भी जिन्दगी में रहा जब विद्धे विहर में क्लासिक्स में गया 110 लोगों में मेरा स्थान जो होता था वो 40-50 के असपास होता था लेकिन पापा मुझे कभी फोर्स नहीं कि कि तुमको पहला स्थानी लाना है क्लास 6 में ऐसे ही रहा 7 में भी क्लास 40 के आसपास ही रहें का रहता था क्लास 8 में किसी ने मुझे कह दिया कि शुभम बहुत लगी है 40 के आसपास रहें का आता है section A में चले जाते हो विदेवर में रूल था कि top 40 वाले को section A में रखते हैं तो फिर मैं ये सोचा मैंने प्रण लिया कि मैं ये करके दिखाऊंगा कि ये बस लक नहीं है मैं महनत करूंगा जब आप प्रण लेते हैं आपके पास एक proper plan होता है आप उसको इंप्रिमेंट करिए और धीरे धीरे आप खुद का एक बहतर self बन के निकले के आपको ये हमेशा लगना चाहिए कि आज का जो मैं हूँ कल का जो मैं बनूंगा वो आज के मैं से बहतर बनूंगा जिंदगी बहुत चीज़ सिखाती है संघर्ष बहुत चीज़ सिखाता है और लाइफ के हर फेज में हमारी कोशिस ये रहती है कि मैं अपना एक बेटर सिर्फ बनूं मैं इसे भी और अच्छा बनूं और मेरा भी यही रहेगा लाश में मैं एक पंक्ति बोलूंगा कि कर्मन्ये अर्थात आप कर्म करिए फल की चिंता ना करें फल तो कभी न कभी आहीं जाएगा धन्यवाद और को बहुत बहुत धन्यवाद और को उसके जीवन की शुब कामना के लिए धन्यवाद कहना चाहता हूँ कि आप लोग इतने की तादात में यहां आए मुझे बहुत अच्छा लगा इतने सारे लोग इतने अच्छी बाते कहीं मैं ये विश्वास जिलाना चाहता हूँ कि आप लोगों ने जैसा भी सोचा होगा उस पे मैं खरा उतरने के कोशिस करूँगा जन्वाद